यह खबर यूपी के गाजीपुर का है जहां एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के मदद की गुहार लगा रहा है हम आपको बता दे कि यूपी पुलिज डायल 112 की जरिये लोगों को तुरंद मदद कर रही है ऐसे में कई कॉलर्स को सिकायत रहती है कि 112 नमबर कई बार नहीं लगता है इसको लेकर वे कई बार शिकायत भी करते हैं ऐसे में मुसीबत में फसे लोगों को हम बताते हैं कि डायल 112 नमबर नहीं मिलने पर आप किस तरह से पुलिस की मदद प्राप्त कर सकते हैं लेकिन यहां तो सब उल्टा ही है, हम आपको बता दें कि यह व्यक्ति यूराजपूर गाउं जिलाव गाजीपूर उत्तरप्रदेश का रहने वाला है, जो की चेनने से आया है, अपने गाउं में आकर इस व्यक्ति को किसी प्रकार का गाजीपूर स्वास्ति विभाग से अपना पल्ला ज़ाड लेते हैं, तो ऐसे में यह व्यक्ति जो की कोरोनावाइरस का शिकार हो चुका है, आखिर इसकी मदद कौन करेगा, इस तरह के लक्षर को देखकर गाउं वालों ने भी इसे काउं से बाहर डिकाल दिया है, तो आखिर यह बजारने वाली बात होगी क कि इसका दोशी कौन होगा, खुद यह व्यक्ति, पुलिस प्रशाशन या फिर सूबे की सरकार, है, और हम सबी यही ग्रामासी चाहते हैं, कि पूरी तरीके से का चेक अब यह बता रहा है, आपको क्या क्या हुआ है, खासी, जुखाम, बुखार भी है, और सास लेने में, सास लेने में तकलीप भी है, अब आप सबस्त ग्रामासी उसे बताना चाहूंगा, इस पोस्ट को आप जाड़ से जादा से शेयर करिए, अभी हमें सूचना मिली है, गाड़ी आने वाली है, यही पर हम लोगों ने, जो भी हमारे भाई लोग है, हम लोगों ने इनको यहां पर बैठाया हुआ है, आपको अउगत करवाना चाहता हूं, क्योंकि यह देशित से, समाज से इस बाता लाइज पर हम नहीं बोलेगी वागों वहत ना धेरे पर करो, घरलने को है शाम, दिया जला आगन धरो, यही जरूरी है काम, हम नहीं बोलेगी वागों